हेलो गाइस, कैसे हो आप सब लोग? I am CA Karan Chandwani reporting live from V Smart Academy Pune. And, uh, जैसे कि आप में से काफ़ी स्टूडेंट्स जानते ही है कि मैं, uh, CA Foundation के लिए, uh, वी स्मार्ट अकेडमी के साथ जुड़ा हूँ एंड यहाँ पे मैं मैथमेटिक्स, BCR एंड BC के ये तीन सब्जेक्ट्स पढ़ाता हूँ बेसिकली आपको, राइट। तो, uh, गाइज आज इस वीडियो में मैं कुछ Introduction देने वाला हूँ कि किस तरीके से इस बैच को मैं पढ़ाने वाला हूँ, किस तरीके से मैंने आपके लिए कंटेंट्स डिजाइन किए हुए हैं एंड किस तरीके से आपको बेसिकली इस चीज़ों को देखना है और पढ़ना है, क्या-क्या चीज़ें ध्यान पर रखनी है। तो नंबर वन, पहले तो जो भी इस वीडियो को देख रहा है ये तभी ही यूजफुल है जब आप CA Foundation के स्टूडेंट हो, आप regular in depth full course देख रहे हो या देखने वाले हो, परचेस करने वाले हो, उन्हीं के लिए ये रिलेवेंट है। Mind the words guys, regular in depth full course. There is, there are two different classes. One course is called as exam oriented course, वो नहीं रिलेवेंट है यहाँ पे इस सेशन के लिए, अभी इस इंट्रोडक्टरी वीडियो के लिए। दूसरा है फास्ट ट्रैक बूस्टर रिवीजन, जो भी यहाँ पे रिलेवेंट नहीं होगा। यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ जो स्टूडेंट May 21 एंड नवंबर 21, सिर्फ ये दो ही students and onwards obviously, but regular in depth full course दिख रहा है, आप ही बेटा इस वीडियो को देखना, बाकियों के लिए रिलेवेंट नहीं है, राइट। मैं तीन चीजों को हाईलाइट करूंगा। Number one, coverage of the whole batch of this whole regular in depth, कितना डीप में हम जाने वाले हैं इस चीज को मैं बता रहा हूं। हम सिलेबस को थोड़ा सा ओवरव्यू कर लेते हैं, हालांकि मैंने ये आगे लेक्चर्स में किया ही हुआ है। एंड डाउट सॉल्विंग और रिवीजन किस तरीके से हम करने वाले हैं इसकी भी बात करते हैं। Let's talk about coverage. तो गाइज जैसे कि आपको पता है ये एग्जाम ICAI यानी कि the Institute of Chartered Accountants of India साल में दो बार लेता है। CA Foundation मई के लिए, मई, मई, अ, May 21 में एक एग्जाम होगा, नवंबर 21 यानी कि मई और नवंबर ये दो बार एग्जाम होता है, राइट। तो ICAI इस एग्जाम को लेता है। ICAI ने एक बार आप कोर्स को रजिस्टर कर लेते हो CA Foundation के लिए ICAI के पास, ICAI आपको बुक्स भी देता है जिसको हम ICAI के मॉड्यूल्स बोलते हैं। उसी के ऊपर, उसी के ऊपर बेस्ड, उसी के ऊपर आधारित मैंने मेरे नोट्स भी बनाए हैं जो कि हम वी स्मार्ट में प्रोवाइड करते हैं। वी स्मार्ट के नोट्स यहाँ पे आपको क्या-क्या देखना है, किस तरीके से कवरेज होगा वो बताता हूं। पहले तो ICAI के जो भी कंसेप्ट्स है, जो भी इंस्टीट्यूट ने कंटेंट दिया हुआ है, जो भी कंसेप्ट दिए हुए हैं, उन सब चीजों को हम देखेंगे। उसी के साथ कुछ एग्जाम्पल्स देता है ICAI, उसी के साथ कुछ क्वेश्चंस ICAI खुद हमको प्रैक्टिस के लिए देता है। ये सब तो हम कर ही लेंगे, ये सब आपको ICAI के मॉड्यूल में भी मिलेंगे, ये सब आपको मेरे नोट्स में भी मिल जाएंगे। सर आपके नोट्स अलग से? हाँ बेटा बताता हूं क्यों और क्या। उसमें मैंने कुछ एडिशनल क्वेश्चंस भी कवर करवा रखे हैं, जैसे कि इंस्टीट्यूट RTPs यानी कि revisionary test papers, mock test papers, यहाँ पे जो ये क्वेश्चंस है इंस्टीट्यूट के ये वाले, इसके अलावा प्रीवियस एग्जाम क्वेश्चंस, इसके अलावा जिस ट्रेंड में ICAI क्वेश्चंस पूछता है वहां पे कई बार ऐसा लगता है मुझे कि ये क्वेश्चन आ सकता है शायद, तो वो वाले क्वेश्चंस, ऐसे कुछ मिला के सब कंपाइलेशन एडिशनल क्वेश्चंस में प्रोवाइड करता हूं। और सबसे इंपॉर्टेंट जो है revision, continuous and cumulative revisions.
Followed by practice, practice and practice. ये सब चीजें हम करेंगे BCR में। बेटा डिस्क्रिप्टिव पेपर है ये, यानी कि आपको क्वेश्चन दिया है, आपको आंसर पेज भर के लिखना है, या half page, one page, two page, whatever it is, आपको आंसर्स लिखने हैं, राइट। इसमें कैसे प्रेजेंट करना है, क्या करना है, ये सब चीज़ें भी मैं बताऊंगा। वो इस वीडियो में नहीं होगा बेटा, वो जैसे लेक्चर्स में हम देखेंगे, मैं आपको प्रेजेंटेशंस कैसे करने हैं पेपर में, ये सब चीज़ आपको मैं बताऊंगा, राइट। ओके, तो पेपर नंबर टू बी होता है ये CA Foundation में। बिजनेस लॉज सिक्सटी मार्क्स का होता है, उसी के साथ BCR business correspondence and reporting होता है फोर्टी मार्क्स के लिए। कुछ ऐसा इस सिलेबस को आईसीएआई ने डिजाइन किया है आपके लिए, right. Now talking about why separate notes apart from ICAI module, right. तो बेटा यहाँ पे काफी जगह पे कुछ कलरफुल चीजें यूज की है मैंने, कुछ डायग्राम्स यूज किए, कहाँ पे मैंने समरी बनाई है, एक बेसिकली एक कंपाइलेशन कहाँ पे कुछ सिंप्लीफाई किया है और मैंने मेरी तरीके से, ताकि आपको इजीली समझना है जब आप मेरा लेक्चर देखो। ऐसे हमने आईसीएआई के मॉड्यूल के थ्रू ही, यानी कि उसी को बेस लेते हुए, बिकॉज वहीं से एग्जाम में चीजें आने वाली है, अपने नोट्स बनाए हुए हैं। तो आपको मेरे नोट्स देखने हैं, आपको मेरे नोट्स रेफर करने हैं मेरे लेक्चर्स देखने के समय, राइट। आपको लेक्चर्स देखते समय ही मैं आईसीएआई का मॉड्यूल भी अपने मेंटल सेटिस्फेक्शन के लिए आपको वो भी गो थ्रू करवाऊंगा। तो हम पहले लेक्चर्स और नोट्स के थ्रू पढ़ेंगे जो कि वी स्मार्ट के हैं। इसी के साथ साथ आईसीएआई के मॉड्यूल में हम तो पढ़ ही चुके हैं, बट अपने मेंटल सेटिस्फेक्शन के लिए कि हमने सब पढ़ लिया है, कुछ रह तो नहीं गया, उसको भी देखना है कि चलो वो भी देख लेते हैं, ऐसे करके मैं पूरा मॉड्यूल भी गो थ्रू करवाऊंगा क्लास के अंदर ही डायरेक्टली, राइट। उसमें भी अगर कुछ चीजें होती है मैं आपको मार्क करवाऊंगा कि ये चीज यहाँ पे इंपॉर्टेंट है, इसको देख लो करके, राइट। बात करते हैं सिलेबस की। There is one chapter called as communication. अच्छा, बहुत सारी बार स्टूडेंट्स को लगता है जो BCR वाला पार्ट है ये इंग्लिश लैंग्वेज एक सब्जेक्ट है, जैसे कि आपको टेंथ में ट्वेल्थ में हुआ करता था, राइट। बेटा इस कंफ्यूजन को, इस मिथ को माइंड से निकाल दो, ये इंग्लिश सब्जेक्ट बिल्कुल भी नहीं है, ये सब्जेक्ट है communication. How to communicate, why to communicate and with whom in what way we should communicate, इसके ऊपर ये सब्जेक्ट बेसिकली ध्यान देता है। अब इसमें आपका क्वेश्चन हो सकता है, सर फिर इसमें इंग्लिश का क्या संबंध है? बेटा इंडिया में, यानी कि इस वर्ल्ड की बात करते हैं, जो बिजनेस लैंग्वेज है वो है इंग्लिश। तो हमारा फोकस आईसीएआई यहाँ पे कम्युनिकेशन पे दे रहा है, रिपोर्टिंग पे दे रहा है। आप देखो लैंग्वेज, यानी कि जो अपना नाम है सब्जेक्ट का, ये नाम है बिजनेस करस्पॉन्डेंस एंड रिपोर्टिंग। तो बिजनेस में कम्युनिकेट करने के लिए क्या यूज होता है? इंग्लिश यूज होता है। कौन सी लैंग्वेज यूज होती है रिपोर्टिंग करने के लिए? इंग्लिश यूज होती है। इसलिए इंग्लिश समझना भी इंपॉर्टेंट है। हाउएवर आपको एकदम ग्रामर पे ही पूरे फोर्टी मार्क्स फोकस करवाए ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। कम्युनिकेशन कैसे करना है, तो रादर देन मैं ऐसा चाहूंगा आप इस सब्जेक्ट को कम्युनिकेशन बोलो, इंग्लिश मत बोलो, थोड़ा सा गलत हो जाए। गलत यानी कि मैं उस चीज को वैसे देख रहा हूं कि हमारा फोकस, इंस्टीट्यूट का फोकस पूरी तरीके से है कि चार्टर्ड अकाउंटेंट को कम्युनिकेशन करते आनी चाहिए, and that is why they have come up with communication as a subject.
in CA Foundation, right. तो ये कम्युनिकेशन है, ये इंग्लिश नहीं है बेटा, राइट। चलो, सो कम्युनिकेशन के ऊपर पहले एक थ्योरेटिकल चैप्टर है जिसको हम देखेंगे, काफी ब्यूटीफुल चैप्टर है, काफी अच्छे से हम देखेंगे, उतने ही इंटरेस्टिंगली हम देखेंगे। देन आता है ग्रामर एंड वोकेबुलरी, जो कि इंग्लिश लैंग्वेज का कोर पार्ट है। अब जब मुझे ये कम्युनिकेशन करना है, इसके लिए मैं कुछ राइटिंग स्किल्स सीखने वाला हूं, तो मुझे बेसिक इंग्लिश पता होनी जरूरी है। तो कुछ बेसिक इंग्लिश, कुछ बेसिक ग्रामर, कुछ बेसिक वोकेबुलरी, यानी कि कुछ बेसिक वर्ड्स जो सिनोनिम्स, एंटोनियम्स, ईडियम्स आपको आने चाहिए, वो यहाँ कवर्ड है। Direct indirect speech, active passive voice grammar में कवर्ड है, जो कि काफी बेसिक चीजें हैं, राइट। तो ऐसी चीजें हैं। सर मुझे ये डिफिकल्ट जाता है, मुझे नहीं समझता सर इंग्लिश लैंग्वेज बहुत डिफिकल्ट है सर, उसके ऊपर भी आता हूँ, ध्यान दो, सामने सब बताऊंगा एक एक करके, राइट। बात करते हैं राइटिंग स्किल्स की। Article writing, report writing, letter writing, resume writing, minutes of meeting, note making, summary writing, ये सब राइटिंग के पार्ट्स यहाँ कवर्ड है। इसी को मैक्सिमम वेटेज है आपके सिलेबस में। इसी चीज जो है, ये पूरी चीज को मैक्सिमम वेटेज है। 40 मार्क्स में से मैक्सिमम वेटेज यहाँ पे दिया गया है, उसके बाद यहाँ है और यहाँ है। समझ रहा नहीं बात को, राइट। तो हमारा एम्फेसिस आईसीएआई जो करवाना चाह रही है वो है कम्युनिकेशन, समझो, कम्युनिकेशन करना सीखो, कैसे करते हैं, क्यों करते हैं, right, rather than focusing on language. इस चीज को ध्यान पर रखना, राइट। ओके सर, आपके नोट्स कैसे हो गए, क्या हो गए, बेटा ध्यान देना। मैं ये नोट्स का पहला पेज है, देखो एक चैप्टर का पहला पेज है, जहां पे जरूरत पड़ेगी वहां आपको कलर नोट्स प्रोवाइड किए गए हैं। काफी जगह पे आपको ब्लैक एंड व्हाइट ही किए गए बिकॉज वहां पे कलर के जैसा कुछ है ही नहीं, राइट। तो अब जैसे यहाँ पे पहला पेज है, ये पूरा पेज मैं समरी करवा रहा हूँ। हर चैप्टर के पहले, हर चैप्टर का पहला पेज ब्लैंक छोड़ा हुआ मैंने आपके लिए। क्यों? बिकॉज एग्जाम के डेट पे मेरे को सब कुछ देखने का टाइम नहीं है। उस डेट पे मुझे सिर्फ एक पेज अगर दिख जाए तो बात बन जाएगी। मैं पूरा समरी यहाँ आपको लिखवाने वाला हूँ, राइट। अगर आप देखोगे तो मैंने पहले ही चैप्टर में कुछ डेमो क्लासेस ऑलरेडी अपलोडेड है, उसमें करवाया हुआ है। कुछ थ्योरेटिकल चैप्टर जैसे ये कम्युनिकेशन है, यहाँ पे मैंने माई नोट्स अलग से स्पेस छोड़ी हुई है, यहाँ पे लेफ्ट हैंड साइड पे है, राइट हैंड साइड पे है, ऐसे कुछ स्पेसेस छोड़ी हुई है। ये क्यों है? आपको खुद से कुछ लिखना होगा, यहाँ मैं क्लास में लिखूंगा वो आप वहाँ लिख सकते हो। यहाँ कीवर्ड्स को मैंने हाईलाइट करवाया है, कुछ डायग्राम्स जहां भी रिलेवेंट है वहां मैंने डाले हुए हैं ताकि आपके लिए सिंप्लीफाइड रहे। ये सब चीज़ें हम क्लास में देखने वाले हैं, जहां पे ब्लैंक्स है उसको फिल करने वाले हैं। इसके बाद मॉड्यूल भी दिखाऊंगा और फिर हम आगे बढ़ेंगे। समझ रहे हो नहीं बात को? सो कुछ ऐसे रहने वाले हैं आपके नोट्स। नेक्स्ट बात करते हैं सीक्वेंस ऑफ चैप्टर्स। सर पहले आप पूरा राइटिंग स्किल्स करवाओगे क्या, पहले आप पूरा ग्रामर करवाओगे क्या? नहीं बेटा, मैं अपने हिसाब से जो सीक्वेंस बेस्ट है आप लोगों के लिए based on my teaching experience till now of three to four years, उसी के हिसाब से मैं आपको एक सीक्वेंस से पढ़ाऊंगा, राइट। ये सीक्वेंस कई बार बैच टू बैच डिफर भी करता है, तो आपको सिर्फ ध्यान देके सब समझना है जो भी मैं करवा रहा हूँ। एंड में रिजल्ट तो ये कि आपको पूरा सब्जेक्ट करवाया जाएगा, राइट। सर डाउट सॉल्व कैसे करने हैं? अगर मुझे कोई डाउट आता है तो आप मुझे लाइव सेशन में पूछ सकते हो, आप स्पेशल जो सेशंस होता है वी स्मार्ट के उसमें मुझे पूछ सकते हो।
जो कलेक्टिव डाउट्स है वो तो मैं एड्रेस करूंगा, जो वन टू वन डाउट्स है मैं व्हाट्सएप पे भी एड्रेस करता हूँ, राइट। बट व्हाट्सएप पे जब आप डाउट पूछोगे उसका एक तरीका होता है बेटा पूछने का, मैं उसके ऊपर एक अलग वीडियो रिकॉर्ड कर ही रहा हूँ, वो भी आप देख सकते हो। बट स्टिल आप कैसे पूछोगे डाउट्स को, आप जब भी डाउट पूछते हो उसका फोटो लेना है, जो भी क्वेश्चन है, जो भी चीज़ है, या मुझे बताना है। आप टेक्स्ट मैसेज के थ्रू पूछ सकते हो, आप फोटो के थ्रू पूछ सकते हो, या फिर आप वॉइस मैसेज के थ्रू पूछ सकते हो, राइट। जब आप डाउट बेचते हो तब मैं कौन सी जगह पर रहूंगा ये मुझे भी पता नहीं है, आपको भी पता नहीं है। तो मैं चाहता हूं कि आप बेस दें कि सर ये ये चैप्टर का ये क्वेश्चन है, यहां से मैंने लिया हुआ है। आप कोई रेफरेंस बुक यूज कर रहे हो, आप मेरे नोट्स यूज कर रहे हो, आप आईसीएआई का मॉड्यूल यूज कर, जो भी है उसका फोटो खींचे और बताया कि सर ये यहां से क्वेश्चन। सिर्फ फोटो बेच के भी नहीं होगा, आपको उसमें क्या डाउट है वो पूछना जरूरी है, राइट। सर ये मुझे नहीं समझा, अरे बेटा कहाँ पहुंचे, कहाँ तक चीज़ देखी है, राइट। देखो जितने मैंने पिछले you can say तीन चार सालों में जो भी ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव थाउजेंड स्टूडेंट्स को पढ़ाया हुआ है BCR सब्जेक्ट के लिए, मुझे एक ही चीज़ समझने आई है कि यूजुअली ये पूरे कोर्स को इसी तरीके से डिजाइन किया है कि आपको डाउट्स न आए, और आते भी नहीं हैं। बट सिंस डिस्क्रिप्टिव सब्जेक्ट है, डाउट्स आने के चांसेस है, राइट। तो यहाँ पे जो भी आपके डाउट्स होते हैं आप बिंदास पूछ सकते हो, बट पहले आप खुद एक बार ट्राई करो उस डाउट को। Go back to the concept again and try to understand कि यार क्या चीज रह गई समझना, उसको एक बार फिर रीड कर लो, आपका आंसर बन जाएगा। मोस्टली ये होता है, नहीं होता है तो मैं बैठा हूं, राइट। उसके बाद आप मुझे पूछे, जब आप पूछ रहे हो डाउट क्या है बताएं। अगर आप पूछ रहे हो कि ये पूरी चीज नहीं आ रही, आपने कितना ट्राई किया है मुझे वो बताएं, तो मुझे समझना आएगा कि आप कहां रॉन्ग गए हो, राइट। बेटा एक चीज मैं बोलता हूं हमेशा, if I teach a student how to solve a particular answer, he will only solve that answer. But if I teach a student how to solve the answers, how to understand the concept, मैं प्रोसेस सिखा दूं ना, आप खुद पढ़ने लगोगे। समझ रहे हो नहीं? एक कहावत है जिससे ये चीज uh, मैंने इंस्पायर होकर बनाई है, if you teach a man, if you give a man a fish to eat, he will eat it for once, but if you teach a man how to fish, he will eat it for his life time. आप सिखा दो, तो मैं सिखा रहा हूं आपको, आपको समझना है, सीखना है, आपको फॉलो करना है, राइट। तो आप हर बार हर डाउट के लिए मेरे पास नहीं आओगे, आप खुद ही सॉल्व कर पाओगे उस डाउट को, राइट। तो कुछ इसी तरीके से मैंने यहाँ पे चीज़ों को बताया हुआ है, जो अपना पूरा कोर्स है उसको उस तरीके से डिजाइन किया हुआ है, regular in depth full course बता, राइट। चलो नेक्स्ट बात करते हैं, मुझे क्या क्या चीज़ें कैरी करनी होगी जब मैं बुक्स, यानी कि जो बुक्स जो नोट्स है ये सब क्या क्या कैरी करना होगा जब मैं लेक्चर्स देखूंगा। आपको एक बुक बनानी है हंड्रेड पेजेस की, जिसमें आपको प्रैक्टिस करना है रोज। टू हंड्रेड पेजेस की भी बना सकते हो, आपकी बुक वेस्ट नहीं होगी, ये मेरा you can say guarantee है। मैं आपको पूरी बुक फुल करवाऊंगा, जितनी भी पेजेस आप भर लो। नोट्स uh, जो है मेरे और आईसीएआई का मॉड्यूल, ये तीन चीज़ आपको कैरी करनी है। कुछ लोग हालांकि BCR में भी कैलकुलेटर यूज करते हैं, जरूरत नहीं है, आप पेन पेंसिल जो भी है प्रेजेंटेशन पॉइंट ऑफ व्यू से स्केल वगैरह लेना है आप ले लो, राइट। ग्रेट, नेक्स्ट बात करते हैं, यहां तक तो चीजें क्लियर है। अब बात करते हैं सर how do I revise? तो बेटा जो भी चीज़ें हम क्लास में करने वाले हैं उसको मैं रिवाइज करवाऊंगा क्लास के दौरान भी, क्लास होने के बाद भी। ये बैच आपकी करीबन दिसंबर जनवरी में खत्म हो जाती है, उसके बाद मैं आपको सब कुछ सब कुछ रिवाइज भी करवाऊंगा फिर से, राइट। हम अलग बैचेस लेते हैं उसके लिए, उसमें रिविजन्स भी होने वाली है और मैं आपको डेली टास्क भी दूंगा कि आज ये चीज़ करनी है, आज ये चीज़ करनी है, आज ये चीज़ करनी है, बिकॉज प्रैक्टिकल सब्जेक्ट है, यानी कि प्रैक्टिस इंपॉर्टेंट है यहाँ पे, तो हम उस चीज़ को फोकस करने वाले हैं, राइट। नेक्स्ट बात करते हैं टाइम मैनेजमेंट की। सिर्फ समझना ही इंपॉर्टेंट नहीं है, एग्जाम में करते आना चाहिए, एग्जामिनेशन में एग्जाम ने दिए हुए टाइम पे करते आना चाहिए। तो करेक्ट आंसर रहना तो जरूरी है, बट लेस टाइम में, राइट। बिकॉज आपको 40 मार्क्स के साथ लॉ भी लिखना है, आपको दोनों मिला के तीन घंटे का पेपर होता है, राइट। तो ये तभी पॉसिबल है जब फंडामेंटल्स क्लियर है, कंसेप्चुअल क्लैरिटी और कंटिन्यूस रिविजन हो रही है, प्लस प्रैक्टिस हो रही है। तो ये कंसेप्चुअल क्लैरिटी मेरा काम है, रिविजन भी मैं काफी हद तक करवाऊंगा, प्रैक्टिस सबसे इंपॉर्टेंट आपका काम है, राइट। कुछ स्टूडेंट्स बोलते हैं मेरा इंग्लिश वीक है, मेरी इंग्लिश लैंग्वेज वीक है, उन स्टूडेंट्स के लिए खास करके बात करता हूँ। मैंने कुछ बेसिक लेक्चर्स ग्रामर के एक तीन या चार लेक्चर्स है जो मैं अलग से ऑप्शनल नहीं, मैं कंपलसरी सबको देता हूँ, कंपलसरी सबको प्रोवाइड कर रहा हूँ, because this will be a base for your chapter number two, that is grammar, right. तो वो आपको देखना है, उसमें आपका फोबिया निकल जाना चाहिए। स्टिल उसके अलावा भी जो स्टूडेंट्स आज नवंबर में चार नवंबर को ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ, स्टिल जो स्टूडेंट्स आज से अगर पढ़ रहे हैं, आपके पास काफ़ी टाइम है बेटा, आप रेगुलर इन डेप्थ कोर्स अगर कर रहे हो तो आपके पास काफ़ी टाइम है, आप फ्रेशर हो। मैं चाहता हूं कि आप दिन में एक बार एक पंद्रह मिनट निकालें, एक अलग से बुक बनाएं इंग्लिश के लिए, आप कुछ लिख के निकालें इंग्लिश में, आप इंग्लिश न्यूज़ चैनल देखो तो वो देख सकते हो, जो भी बेसिकली इंग्लिश में चीज़ें देखो, उसमें से जो नहीं समझता उसको निकाल के लिखो, तो आपकी वोकेबलरी बढ़ते जाएगी, आपके ग्रामर बढ़ते जाएगी। जैसे आप लिखोगे, आप बात करोगे, समझोगे। Talk to me, talk to your family, talk to your siblings, talk to your friends in English so that your English language gets improved. This is only what you can do. There is no other solution. There is no other solution. जितना आप यूज करोगे लैंग्वेज को, उतनी लैंग्वेज आपकी अच्छी बन जाएंगी, right. Sir what about test? Test बेटा होते रहेंगे। सीए यू कैन से पूरे करिकुलम में सीए अपूर्वा मैम है, हमारे पास एक अलग डिपार्टमेंट है वी स्मार्ट टेस्ट सीरीज का, वी स्मार्ट एग्जाम प्रेप का, जहां पे test will be taken care of आपके वीकली बेसिस पे या चैप्टर वाइज आपके टेस्ट किए जाएंगे। इसके अलावा आपके पूरे आईसीएआई पैटर्न के हिसाब से टेस्ट भी करवाए जाएंगे, राइट। अगर मैं बात करता हूँ लेक्चर के ड्यूरेशन की, करीबन करीबन एक घंटे का ड्यूरेशन होने वाला है हर लेक्चर का। टोटल ऐसा कुछ thirty to thirty five lectures होने वाले हैं पूरे कोर्स में, राइट। ओके, नेक्स्ट बात करते हैं अब sir how will I pass. बेटा सिर्फ और सिर्फ कोचिंग से कोई पास नहीं होता, आपको खुद का हार्डवर्क डालना है। So discuss all your problems with your teacher, यानी कि मैं सिर्फ मेरे लिए बात नहीं कर रहा हूँ, जो भी टीचर से आप पढ़ रहे हो, जो भी सब्जेक्ट आप पढ़ रहे हो, be it Jay sir, be it Raunak sir, be it Pawan sir, be it Darshan sir, be it any other teacher.
तो you have to listen to what he or she says. Listen मतलब सिर्फ सुनना नहीं है, उस पर अमल भी करना है। You have to follow. And rule number two is very simple, never forget rule number one. सुनोगे टीचर का तो सुखी रहोगे, खुश रहोगे। हम आपको हर जगह पे डायरेक्शन देंगे, हर जगह पे गाइड करेंगे, बी टेक्निकल, एकेडमिक रिलेटेड या नॉन एकेडमिक रिलेटेड। आपको बस फॉलो करना है अच्छे से, सही तरीके से। Be true to yourself, be true to your teacher, be honest with the subject and ICAI, you will surely pass. इतना ही मैं बोलना चाहूँगा, राइट। तो यहाँ पे जो भी मैंने आपको चीज़ें बताई है, काफ़ी ब्यूटीफुल तरीके से आपका पूरा सिलेबस कवर किया जाएगा and we will definitely enjoy it. We will have live sessions also. काफ़ी सेशंस में रिकॉर्डेड फॉर्म में आपको देने वाला हूँ। आई होप आप में से कुछ स्टूडेंट्स ने ऑलरेडी कोर्स स्टार्ट कर लिया होगा। तो all the best guys, God bless you, take care and मिलते रहेंगे जल्द ही। चलो बाय बाय।